sansad Rajkumar chahar के पुत्र शूरवीर चाहर और मंत्री बेबी रानी मौर्य के पुत्र अभिनव मौर्य ने किया तूफानी जनसंपर्क। fatehpur sikri फतेह करने के लिए सांसद पुत्र शूरवीर चाहर और मंत्री पुत्र अभिनव मौर्य तूफानी जनसंपर्क करते हुए नजर आए। दोनों ही युवा जनता से सीधा संवाद करते दिखे। दोनों युवाओं ने लकावली, बुढ़ेरा, अकबरपुर सहित तमाम गांवों में जनसंपर्क कर भाजपा सांसद प्रत्याशी Rajkumar chahar के पक्ष में मतदान करने की अपील की। इस दौरान उन्होंने modi, योगी और सरकार को राष्ट्र हितैषी बताते हुए एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में मतदान करने की अपील की है। इस दौरान उनका जगह जगह जोरदार स्वागत किया गया। शूरवीर चाहर ने कहा कि जहां भी वह क्षेत्र में जा रहे हैं, लोगों का अपार जन समर्थन और प्यार उनको मिल रहा है। लोगों में modi सरकार के प्रति उत्साह देखा जा रहा है। देखिए एक रिपोर्ट।
सबने एक मत होके पांच लाख वोटों से आपने विजयी बनाया, तो पांच लाख वोटों से विजयी बनाने का मतलब आप समझते हो, पूरे उत्तर प्रदेश में नंबर वन की जीत। और पूरे उत्तर प्रदेश में नंबर वन की जीत हुई तो modi जी ने पूछा कि भैया fatehpur sikri की जनता में ऐसा क्या है जो बनारस की जनता ने साढ़े चार लाख वोटों से modi जी को जिताया, fatehpur sikri की जनता ने पांच लाख वोटों से modi जी को जिताया। तो ये उसी की, ये modi जी के प्रति प्यार।
पूरे क्षेत्र में घूम रहे हैं, किस तरह का जनसमर्थन आपको मिल रहा है?
आपने देखा ही है कितनी देर से लोग इंतजार भी कर रहे थे और इतनी गर्मी का समय है तब भी लोगों में उत्साह है modi जी के प्रति और अपने प्रत्याशी सांसद जी Rajkumar chahar जी के मेरे पिताजी हैं, उनके प्रति लोगों में उत्साह है। जो काम fatehpur sikri लोकसभा में दो हज़ार उन्नीस से हुए और निरंतर उससे ज़्यादा ही काम दो हज़ार चौबीस से दो हज़ार उनतीस तक होने वाले हैं ये modi जी की सरकार में और fatehpur sikri लोकसभा में।
इस बार कि, कितने वोटों से लगभग जीतते?
पिछली बार पूरी जनता ने, देश, पूरे प्रदेश और अपने क्षेत्रवासियों ने पाँच लाख करीब वोटों से modi जी को यहाँ से, मेरे पिताजी को यहाँ से जिता के दिल्ली भेजा, जिससे कि संगठन ने उन्हें किसान मोर्चे का राष्ट्रीय अध्यक्ष भी बनाया। तो लोगों में ये है कि अगर क्षेत्र का नेता कोई आगे बढ़ता है तो सब उसका साथ देते हैं, तो उसी साथ की कारण ये जीत पहले से भी ज़्यादा बड़ी होने वाली है, क्योंकि काम ऐसे हुए हैं modi जी के प्रति और अपने यूपी के सीएम आदरणीय yogiadityanath जी के प्रति लोगों में बहुत उत्साह है, बहुत सम्मान है। जो काम देश हित में जो हो रहा है वो निरंतर रूप से वो आगे बढ़े, इसलिए जीत अवश्य पहले से ज़्यादा ही होने वाली है।
लोगों की शिकायत है कि सांसद जी लोगों के बीच में नहीं आते, समस्या को कैसे दूर करें?
नहीं, लोग सब जानते हैं, लोगों की समस्या नहीं है, ये अन्य पार्टी वालों की समस्या है, क्योंकि उनके पास कोई मुद्दा नहीं है कहने को। उन पे एक ही बात वो रट के आगे कहीं से किसी ने उनको सिखा दिया कि भैया ये बोल दो तो इससे थोड़ा बहुत हो सकता है, क्योंकि आरोप लगाने वाला कोई है नहीं, कोई आरोप नहीं है सांसद जी के लिए, तो बस ले दे के यही कहते रहते हैं कि साहब आए नहीं, उनके पास और कोई बात है नहीं, अपना कोई मुद्दा नहीं है कि हम क्यों चुनाव लड़ रहे हैं, अपनी कोई उन पर बात रखने की नहीं है। क्या वो कांग्रेस के लिए वोट मांगेंगे, उस, उस हाथ के लिए वोट मांगेंगे जिन्होंने सबके हाथ तोड़ के रख दिए? ऐसी पार्टी को कोई वोट देने वाला नहीं है।
जीतने वाले जीतने वाले प्राथमिकता क्या है?
प्राथमिकता, पहली प्राथमिकता होगी इंटरनेशनल स्टेडियम होना चाहिए आगरा में, क्योंकि आगरा में खिलाड़ी बहुत अच्छे रूप से पूरे देश में खेलने का मौका उनको मिल रहा है, पूरे दुनिया में देश का गौरव बढ़ा रहे हैं। तो एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट की, जो कि पिताजी ने पहले भी लोकसभा में मुद्दा उठाया है, लगातार आपने कभी देखा भी होगा लोकसभा टीवी के माध्यम से, उन्होंने पहले भी ये मुद्दा उठाया है कि अपने क्षेत्र में इंटरनेशनल स्टेडियम होना चाहिए।
ठीक है, ठीक इधर देखिए,
हाँ, B J P all the way, उसमें उसमें कोई संदेह तो किसी को है नहीं। बाकी हाँ, अब जो हमारा परिवार है उसमें जाके बैठ के जो दो तीन बातें हमें करनी है वो कर रहे हैं, लोगों को मनाएंगे।
इस बार अभिनव जी क्या
और
पहुंच रहे हैं आप, किन मुद्दों को लेकर जनता के बीच पहुंच रहे हैं इस बार?
सब हम लोगों का तो मैनिफेस्टो में और जो मुख्यतः इन्ना क्रक्स अगर मैं बात करूं तो सुरक्षा, शौचालय, घर और सौर ऊर्जा, ये चार पांच पॉइंट ऐसे हैं जो मुझे अपील करते हैं और उस पर इन डिटेल काम होगा।
अभिनव जी इस बार अभिनव जी क्या लगता है इस बार भी modi मैजिक चलने वाला है इलेक्शन में?
बिल्कुल चलने वाला है साहब, हंड्रेड परसेंट चलने वाला है। और इस बार तो और ज़ोर शोर से चलेगा क्योंकि देश का चुनाव है, राष्ट्र नीति का चुनाव है ये, तो modi जी से बड़ा चेहरा अभी तो कोई है नहीं और जिस हिसाब से वह अपने कार्यों में लगे रहते हैं, हम सबको प्रेरित करते रहते हैं, तो निश्चित तौर पे उन्हीं की सरकार आने वाली है।
जी।
जनता के बीच पहुंच रहे हैं, चार सौ पार का कितना सार्थक होने वाला है? चार सौ।
बिल्कुल होगा साहब, चार सौ बार बिल्कुल होगा। और हम लोग हमेशा ही निरंतर सक्रिय रहते हैं, अपने क्षेत्र में सक्रिय रहते हैं। तो
अभिनव जी, आप और शूरवीर जी युवा हैं, तो बतौर आपकी तरफ से क्या रहेगा जनता के लिए, क्या कहना चाहेंगे?
सब जैसे शूरवीर भाई ने बताया अभी, इंटरनेशनल स्टेडियम और इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ये बेसिक नीड्स हैं ये किसी भी शहर को बड़ा बनाने के लिए।
जनता ये चाहती है कि आप जैसे चुनाव में आए हैं वोट मांगने के लिए, क्या उनको आप दोबारा से दिखाई देंगे इस तरह से सक्रियता?
बिल्कुल देंगे साहब, बिल्कुल देंगे। और ये वाला सवाल तो आप हमारे बारे में जनता से पूछे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, आपको फेयर आंसर वहीं से मिलेगा।